इसका नाम तफी है ये कुछ दिन पहले यहां आया था और इसको बहुत गंभीर चोट लगी थी इसके कुछ अंदर के ऑर्गन्स भी बाहर आये थे तो यह अवारा गुत्ता नहीं है इसके पिता जी इसको लाए पिता जी मैं इसलिए कह रहा हूं मालिक नहीं क्योंकि मालिक माल का होता ना यह जीव है और वो इतना इससे जुड़े वे उन्होंने कहा मैंने इसको बच्चे की तरह पाला है वो बोलते बोलते बिलखके रोना शुरू कर दिया उन्होंने बहुत इसकी सीरियस कंडिशन थी पर उनको मैंने धांडस बदाया कि आप चिंता मत करिए हो जाएगा ठीक डॉक्टर अंकित हैं बॉबी है साहिल है राधा है यह कर देंगे अंदर से मैं खुट डर रहा था पर उन्होंने करी सर्जरी की सर्जरी सक्सेस्फुल रही और अब यह पेंकिलर्स पर हैं अंटिबाइटिक्स पर अभी रिकावर कर रहा है यहां पर तो दर कि मुझे एक लगा मैंने थोड़ा छोटा महसूस किया क्योंकि ना उससे ठीक पहले मैं घर में तूटू में में हो रखी थी और मैं बड़ा आग बबूला हुआ वा था छोटी सी बात थी मेरा चाय का गिलास जो है वो मिल नहीं रहा था किसी ने इधर से उदर रख दिया और मैं बड़ा तकलीफ में था तो जब इसको देखा तो एकी तब मुझे थोड़ी शरम सी आई कि ये तकलीफ है जिस चीज को मैं अपनी सफरिंग बता रहा था वो तो सिर्फ मेरी कल्पना में है पर ये हकीकत में तकलीफ में था इसके पिता जी हकीकत में तकलीफ में थे तो मुझे लगा यार कि हाँ मैं करता हूं मदद करता हूं मेरे gaan असपास इतने जीव हैं जो दुख में हैं और मैं इनकी मदद करता हूं पर ये भी मेरी मदद करते हैं क्योंकि पता लगता है ना कि भर ये असल सफ्रिंग है फिर दूसरी बात की पर्दी चेवंनीब आप्किसी और की समस्या स्थ हुल आपके सामने मेहनत से स taraf ह मतुस्य हो जाते हैं तो इसलिए जर्ड ब्राफम करते हैं दिख रहा हों हो सफर रहा है बड़े दुख में मत जाता है तो एक मन में बड़ा एक संतुष्टी सी आती है आपको लगता है कि हाँ यार मेरी मेहनत सफल हुई तो लगता है कि जीवन का कोई उद्देश है जैसे मेरे कुछ दोस्त हैं वो बड़ी कंपनियों में लगे हैं वो बड़े सारे वह हैं, उनके से डिप्रेशन में भी रहते हैं, वो इसी भी है, उनके जीवनता कोई उद्देश है, वो जो मेहनत कर रहे हैं, उसका कोई पॉइंट नहीं लगता हूँ तो इनी तीन चीजों के चलते, मैं कहता हूँ कि यार, दूइंग गुड फील ग्रेट जैसे खाने का स्वाद शेयर करने से बढ़ता है, वैसे वीडियो का इंपक्ट भी शेयर करने से बढ़ता है, तो पीस लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब